नमस्ते मेरा नाम डेविड है और आप दिललन टॉप देख रहे हैं Citizenship Amendment Act यानि की CA और National Register of Citizens यानि की NRC को लेकर पिछले कुछ दिनों से विरोध प्रदेशन चल रहा है PM मोदी ने पहली बार इस मुद्दे पर अपनी बात रखी है 22 दिसंबर को दिली के राम डिला मैदान से उन्होंने एक एक मुद्दे पर अपनी बात रखी प्रधान मतरी नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत में कोई भी detention center नहीं है उन्होंने कहा कि जो लोग देश में जूट फैला रहे हैं अफवा फैला रहे हैं इन लोगों को पहचानने की जरूरत है कॉंग्रेस और अर्बन नक्सलियों द्वारा उड़ाई गए detention center की अफवा सरासर जूट है सुनिए PM मोदी ने और क्या कहा एनर्सी इसका भी ऐसा जूट चलाया जा रहा है ये कॉंग्रेस में जमाने में बढ़ा था तब सोयत है क्या हमने तो मनाया नहीं पार्लामिन में आया नहीं न स्कैबिनेट में आया है न उसके कोई नियम काईदे बने है हवा खड़ा किया जा रहा है और मैंने पहरे ही बताया इसी सत्र में आप लोगों को जमीन और घर का अधिकार दे रहे हैं न कोई धर्म जाती पूछते हैं तो क्या दूसरा कानून आपको निकान देने के लिए करेंगे क्या बच्चे जैसी बाते करते हो कॉंग्रेस और उसके जैसे दलों ने चिलना दिया कि वो देखो क्या चल्दा आप मैं बताता हूँ ये कॉंग्रेस वालों ने उसके साथ जोंने चिक चिक करके बोला वो देखो कववा कान काटकर उड़ गया कववा कान काटकर उड़ गया और कुछ लोग कववा के पीज़े भांगने लगे अरे भई पहले अपना कान तो देख लीजिए कि कववा काट गया के ने काट गया पहले ये तो देख लीजिए कि एन आर्पी के फिर कुछ हुआ भी है क्या जूट चलाए जा रहा है मेरी सरकान आने के बाद 2014 से आज तक मैं 130 करोर देशवासों को कहना चाहता हूँ कहीं पर भी एन आर्पी शब्दे पर कोई चर्चा नहीं हुई है कोई बात नहीं हुई है सिर्थ सुप्रीम कोड ने जब कहा तो हो सिर्थ आसाम के लिए करना पड़ा क्या बाते कर रहे हैं जूट फालाए जा रहा है कॉंग्रेस और उसके साथ ही शहरों में रहने वाले कुछ पड़े लिखे नक्षली अर्बन नक्षल यह अफ़ा प्रहला रहे हैं कि सारे मुसल्मानों को डिटेंशन चेंशन में बेट दिया जाएगा मैं हरान हूँ कि इस अफ़ाने अच्छे अच्छे पड़े लिख भी यह भी पूछ रहे हैं यह डिटेंशन चेंटर क्या होता है कैसा जूट कैसा और एक तरफी में एक मीडिया डिपॉर्य कि रहा हैं जिसने मीडिया के लोग लोगों से पूछ रहेते हैं कि यह जरा बताइये भी डिटेंशन चेंटर कहां बना है आपको पता है क्या तो सामने वाले उनको फूछ रहेते हैं एक बार पढ़तों लिजिए कि सम्विदान संसोजान और हेनार्थी यह सम्व है क्या आप तो पढ़े नहीं के लोग हो मैं देश के नौजवानों को आगरा करता हूँ जड़ा पढ़िए इसको अब भी जो ब्रह्म्य है मैं उन्हें कहूंगा कि कॉंग्रेज और अर्बन नक्षलियों द्वारा उड़ाई गई डिटेंशेंटर के अपए सरासर जूट है बद इरादे वाली है देश को तबा करने के नापाक इरादों से बरी पड़ी है यह जूट है जूट है जूट है जो जो हिंदुस्तान की मिट्टी के मुसल्मान है जिनके पुर्खे माभ भारती की संतान है भाईयों बैनों उन पर नागरिक्ता कानोर और एनर्थी दोनों का कोई लेना देना रही है कोई देश के मुसल्मानों को न डिटेंशन सेंटर में बेजा जा रहा है न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है भाईयों बैनों यह सफेज जूट है यह बदिराजे वाला खेल है यह नापाग खेल है और भाईयों बैनों मैं तो हरान हूँ कि यह लोग जूट बोलने के लिए किस हद तक जा सकते हैं कुछ लोग सिटिजन सिविश एमेट्मेंट एक को गरीबों के ही खिलाप बताते हैं क्यों सीश कर रहे हैं कह रहे हैं कि जो लोग आएंगे वो यहां के गरीबों का हग खिलने लेंगे अरे जूट पहलने से पहले इन कम से कम गरीबों पर तो दया करो बढ़ाएं अगर इस वीडियो को आप यूटूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए और अब तक आपने हमारा डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड करिए